Sukesh Ranjan, ये जो एक पर्व होना चाहिए था हमारे लोकतंत्र का, वो उसका सम्मान हम कर रहे हैं या दरअसल अपनी व्यवस्था का ये अपमान हो रहा है?
संदीप, जो आप ये देख रहे हैं, ये जो फियर्स पॉलिटिकल बैटल जो चल रहा है उसका एक रिफ्लेक्शन देख रहे हैं। आमतौर पे हम लोग इस डिबेट में बैठते हैं और जिन पार्टियों के गेस्ट बुलाए जाते हैं, क्या आज जो संवाद हो रहा है, जो उनकी अभिव्यक्ति है, जो उनकी पोजीशन है, क्या अन्य दिनों से भिन्न है? क्या नहीं है। स्टेटेड लाइंस पे आप पोजीशंस लेते हुए लोगों को देख रहे हैं। तो ये साफ बताता है कि जो एक दो फैक्शन जो बन गया है, एक Congress के साथ जो लोग खड़े हैं, जो 20 दल आप बता रहे हैं, और जो 16-17 दल आप देख रहे हैं BJP के साथ खड़े हैं, तो इन दो गुटों में वो डिवाइड हो गया है। और ये इसलिए है क्योंकि आज की जो प्रतिस्पर्धा की राजनीति है वो इतनी तीव्र हो गई है, इतनी फियर्स हो गई है कि दांत काटी कंपटीशन है। अब इससे बहुत चुकी बातें संसद के बारे में और आपने तमाम चीज़ें बताई, बाकी लोगों ने भी बताई कि, कि जो पार्लियामेंट है ये कंप्राइज करता है प्रेसिडेंट को और दोनों हाउसेस को, ये ये बार बार रेखांकित करने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन इससे अगर आगे जाए तो क्या ये दिखाता है कि जो आने वाला दिन है वो कुछ इस तरीके का भाव लेकर आएगा कि जो Congress के साथ जो दल खड़े हैं वो आगे आने वाले दिनों में इन्हीं के साथ खड़े रहेंगे। ये एक गोलबंदी होती हुई दिखाई देगी। ये कॉन्स्पिरेसी ऑफ सर्कमस्टांसेस एक ऐसा है जिसमें ये अभी साथ है, लेकिन क्या आने वाले दिनों में भी ये साथ होंगे? और जो भाजपा के साथ खड़े हैं वो आने वाले दिनों में भाजपा के साथ खड़े होंगे क्या? ये इस तरफ भी इशारा करता है। और ये इसलिए भी जरूरी है, कल प्रधानमंत्री लौटे, प्रधानमंत्री ने लौटने के बाद जो भाषण दिया, उनका उनका जो स्वागत किया गया, उसमें प्रधानमंत्री ने कहा कि जब मैं जाता हूं और जब मैं बोलता हूं और जो मेरा सम्मान होता है वो 140 करोड़ जो देशवासी हैं उनका सम्मान है। और ये सम्मान इसलिए होता है क्योंकि मैं एक पूर्ण बहुमत के साथ चुना गया प्रधानमंत्री हूं। तो उन्होंने एक पॉलिटिकल लाइन खींची कि देखिए, आपको एक ऐसा नेता चुनना है जो पूर्ण बहुमत के साथ आता है, जो मेजॉरिटी जनता जिसके साथ है, या फिर एक ऐसा एक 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 गुट चुनना है जिसमें आपस में ही लड़ाई मारपीट होगी। और भाजपा कर, कहती रही है कि ये भ्रष्टाचारियों का एक गठबंधन है। तो आप उस दिशा में इस लड़ाई
ऐसे में ऐसे में सुकेश, ऐसे में सबसे अहम सवाल क्या ये हो जाता है, एक सेकंड, ऐसे में सबसे अहम सवाल क्या ये हो जाता है कि जो BJP लाइन ले रही है, जिसका आप जिक्र कर रहे थे, प्रधानमंत्री मोदी ने भी कहा कि मजबूत सरकार का मतलब होता है मजबूत लोकतंत्र।
राष्ट्रपति के भी जी
और यहाँ पर विपक्ष कह रहा है कि मजबूत विपक्ष का मतलब होता है मजबूत लोकतंत्र। अब ये लड़ाई उधर भी आ रही है क्या?
बिल्कुल, मैं इसी तरफ इशारा कर रहा था कि प्रधानमंत्री अपने टर्फ पे लोगों को लाना चाहते हैं, वो विपक्ष को भी उस लाइन पे ले आना चाहते हैं और इसी बहाने जनता के अंदर एक परकोलेट करके संदेश जाए कि आपको किससे चुनना है।
हम्म।
तो प्रधानमंत्री उसी को हिट करने की कोशिश कर रहे हैं, उसी उसी नोट पे वो जा रहे हैं, उसी कॉर्ड को हिट करने की कोशिश कर रहे हैं। तो आने वाले दिनों में जो आप राजनीति देखेंगे वो इस तरह की ही राजनीति होगी। मैं कह रहा था कि इसमें राष्ट्रपति के सम्मान और उनको असम्मानित एक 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 अभी आप आप लोग चर्चा कर रहे थे और वाजपेयी जी के साथ कि प्रधानमंत्री को शपथ कौन दिलाता है, राष्ट्रपति दिलाती हैं शपथ। लेकिन कहा यह जा रहा है और ये ये मैसेज चल रहे हैं कि अगर यही लॉजिक है तो राष्ट्रपति को तो चीफ जस्टिस शपथ दिलवाते हैं, तो क्या चीफ जस्टिस से करा दिया जाए <laughs> इनॉग्रेशन? ये भी एक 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 बुना जा रहा है, एक थियरी दी जा रही है कि या फिर चीफ जस्टिस से करा लिया जाए। तो सम्मान सम्मान असम्मान की बात नहीं है, दरअसल ये अंडरलाइन करने।
ये तर्क का कुतर्क बनाने वाली बात हो जाती है, ये तर्क का कुतर्क बनाने वाली बात हो जाती है। राष्ट्रपति फर्स्ट सिटीजन है। कुछ कहना चाह रहे थे, अंतिम कमेंट 25 सेकंड प्लीज अभय दुबे।
देखिए, सुकेश जी ने कहा कि तो वो बता दूँ, विश्व भर में मोदी मोदी तो होता होगा, लेकिन हम भारत भारत सुनना चाहते हैं, उन देशों से भारत का क्या हित हुआ। वाजपेयी जी ने अर्धसत्य बोला। एनेक्स का फाउंडेशन राष्ट्रपति वीवी गिरी जी ने रखा था और उद्घाटन ज़रूर इंदिरा जी ने किया था। लाइब्रेरी जो है उसका इनॉग्रेशन राहुल राजीव जी ने किया था, लेकिन फाउंडेशन के आर नारायण जी, राष्ट्रपति जी ने रखा था। जिनका ज़िक्र किया पेगासिस का, अडानी का, ये म्यूट कर देते हैं वहाँ पर, सदन में बात नहीं होती बेरोजगारी पर, महँगाई पर। इसी बात की तो लड़ाई है वाजपेयी जी, यही प्रजातंत्र की स्वस्थ परंपरा की लड़ाई।
तो ये लड़ाई स, सत्ता पक्ष मजबूत है, विपक्ष मजबूत है या लोकतंत्र मजबूत है? यहां तक गई है क्या? 20 सेकंड में कंक्लूडिंग कमेंट सुब्रत पाठक।
नहीं नहीं, देखिए, सदैव लोकतंत्र भारत में मजबूत है, लोकतंत्र मजबूत रहेगा और लोकतंत्र के आधार पर चुनी हुई सरकार है, लोकतंत्र के आधार पर ही बहुमत से बने हुए प्रधानमंत्री हैं, किसी की स्टैंप नहीं है और, और निश्चित रूप से वो जिस प्रकार से उनका नारा है सबका साथ सबका विकास।
तो मतलब लोकतंत्र मजबूत रहेगा, लोकतंत्र पर मजबूत है क्या? अपने आप में कड़वा सवाल है। 28 की तस्वीर जिसकी एक झलकी हम देख रहे हैं, वो क्या आंखों को सुहाएगी? ये हमारे राजनेताओं को सोचना होगा, समझना होगा, गुनना होगा, नजीर पेश।